दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप Paytm का लिंक व्हाट्सएप पर कैसे शेयर कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने Paytm लिंक को शेयर करना चाहते हो, Paytm के रेफरल लिंक को अगर आप कहीं पर भी शेयर करना चाहते हो तो किस तरीके से आप Paytm रेफरल लिंक को शेयर कर सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मोबाइल में Paytm एप्लीकेशन को ओपन करना है। दोस्तों अगर आप भी Paytm से रेफरल इनकम करना चाहते हो तो Paytm एप्लीकेशन की रेफरल लिंक को आप किस तरीके से शेयर करोगे, तो इसके लिए दोस्तों Paytm ओपन करने के बाद दोस्तों जैसे ही आप देखते हो Paytm एप्लीकेशन में नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर फीचर्स वाले ऑप्शन में आपको रेफर एंड विन का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपको ये ऑप्शन यहाँ पर आपको नहीं मिल रहा है तो सर्च बार का ऑप्शन शो करेगा। जैसे आप सर्च बार पर क्लिक करोगे इसके बाद यहाँ पर आपको रेफर वाले ऑप्शन को आपको सर्च करना है। जैसे आप रेफर एंड अर्न वाले ऑप्शन को सर्च करोगे तो इस तरीके से दोस्तों रेफर एंड अर्न का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर भी आप क्लिक कर सकते हो। फिलहाल यहाँ पर फीचर्ड में ये ऑप्शन शो कर रहा है तो सिंपली गाइस मैं यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको लिंक को शेयर करने का आपको ऑप्शंस मिल जाएगा, जहाँ पर गाइस नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर आप डायरेक्टली नंबर पर शेयर कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको जो है आप देख सकते हो यहाँ पर आपको जो है व्हाट्सएप का ऑप्शन मिल रहा है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एसएमएस का ऑप्शन मिल रहा है और यहाँ पर मोर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। जैसे मैसेज पर कर सकते हो, ईमेल पर कर सकते हो, जीमेल, इसके बाद ब्लूटूथ से भी लिंक मिल सकते हो, इसके बाद आप व्हाट्सएप से भी शेयर कर सकते हो। तो फिलहाल गाइस हम जो है व्हाट्सएप से करना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर क्लिक करेंगे और व्हाट्सएप में दोस्तों आप जिससे भी Paytm का जो है रेफरल लिंक सेंड करना चाहते हो तो सिंपली उस नंबर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर सेंड वाले आइकन पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से सेंड पर क्लिक करना है और आप देखते हो यहाँ पर रेफरल लिंक हमारा सेंड हो जाएगा। उसके बाद आप जिसे भी शेयर करो उसके पास रेफरल लिंक पहुँच जाएगा। जैसे ही वो उस लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड करेगा उसके बाद जो भी रेफरल कमीशन होगा वो आपको जो है मिल जाएगा। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप जो है Paytm रेफरल लिंक को आप शेयर कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।